ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्योग चैनल में आपका हर दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12 अगस्त सुक्रवार के रासी फल के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आ आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आ आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल र साती सात आज आपके प्रतेक कारे सरलता पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजना और विचारधरा की नवीनता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभी रूची विशेष रहेगी आपकी आज अनेको एक्छैंपूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योज और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यत्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहि मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फल सफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उतार चड़ाफ से भरा रहने के ब नेथा आप फाइनेंसियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज अधिकता रहेंगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन सौंदर्य प्रशादन आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैंसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़ें साती साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर प्रालें माता पिता का अ आज आपको सहियम रखना पड़ेगा, ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें, आग, पानी और वाहन दुरघटना से समल कर रहें, बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा, दैनिक कारों में थोड़ा अव हैं, समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप आवश चलें, दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें, बहस करने से, मुसीबत में आज आप फस सकते हैं, यात्राओं को भी आज आप टालें, आपके लिए अच्छा रहेगा, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आप उत्पन हो रहा है वह भी आज समप्त हो सकता है आपको लव पार्ट्नर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा और आपके रिस्ते में मजबूती आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इदर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमां मिल सकती हैं रोमांटिक आकर्षन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाय में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से ब्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेश करना लाबदायक रहेगा कारे छित्र में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वेपार वेवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्थ होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचय करने का भी प्रतन सफल हो सकता है साथ साथ आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, विध्यारतियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है, दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है, दोस्तो ब्रहम भें वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा, वरना पाचन के रिया खराब हो सकती है, जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा, स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मानसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें, तनाव को दूर करने के लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वैयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो हम आपको जो इस उपाय को बताने जा रहे हैं इस उपाय को आपको संधियागाल यानि साम के समय आपको यह उपाय करना है ज्यां दोस्तो आपको करना क्या है जैन दोस्तो आपको एक बात का विशेश रूप से यह ध्यान रakesना है कि इस दीपक में आपको रूई की बाती के इस्थान पर लाल रंग के सूती धागे की आपको बाती लगानी है जैन दोस्तो इसके बाद आप इस दीपक में दो लॉंग भी डाल दें इसके बाद आप इस दीपक को जलाएं ज्यां दोस्तों इतना करने मात्र से ही इसका आप तुरंत प्रवाब देखेंगे मा लक्षमी के आशिरवास से आपके घर में धन सुक्सम पत्ती का वास होगा ज्यां दोस्तों आपके जीवन में दन संबंदित जोबी परिसानिया चल रही है मा लक्षमी के आशिरवास से सभी परिसानियों गानत होगा और आपके घर में धन सुक्सम पत्ती का वास होगा मा लक्षमी आपके घर में वास करेंगी ज्यां दोस्तों ये बहुती अच्चूप उपाए है इस उपाए को आप अवश्चे करें आपको अवश्चे ही लाब पराप्त होगा दोस्तों मा लक्षमी का असिरवाद आपको पराप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै मा लक्षमी अवश्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें देने बाद